Welcome to all my dear student, मैं मुकेश सर आप सभी का स्वागत करते हैं स्टूडेंट आज की इस क्लास में। स्टूडेंट अगर आप सभी हिंदुस्तान के किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो यकीन मानिएगा स्टूडेंट आज के क्लास आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि स्टूडेंट एक ऐसे टॉपिक के ऊपर बात करने वाले जो कि आप सभी के एग्जाम में यहाँ से हर बार प्रश्न पूछे जाते हैं, वो चाहे किसी भी एग्जाम की बात करें। तो आज की क्लास आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। उस टॉपिक का नाम है विश्व के महत्वपूर्ण द्वीप के बारे में बात करेंगे। किसके बारे में बात करेंगे स्टूडेंट? विश्व के महत्वपूर्ण द्वीप के बारे में बात करेंगे, जहां पर कि आप सभी के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन लिया गया है। जैसा कि स्टूडेंट देख पा रहे कि सारे प्रश्न आप सभी के लिए सिलेक्टेड और एग्जाम ओरिएंटेड लिया गया है। तो आप सभी से छोटा सा रिक्वेस्ट है कि वीडियो के एंड तक आप सभी जरूर देखिएगा। अगर आप इस क्लास का पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो मैं इस क्लास में बताने वाला हूं कि आप इस क्लास का पीडीएफ कहां से डाउनलोड कर सकते हैं। और स्टूडेंट आपसी को महाद्वीप से बनने वाले उस सारे प्रश्नों का संग्रह इस क्लास में लिया गया है, जहां से कि आप सभी के एग्जामिनर प्रश्न पूछ सकता है। तो स्टार्ट करते स्टूडेंट आज की इस क्लास को। आज के क्लास का जो फर्स्ट प्रश्न है आप सभी का कह रहा है कि विश्व में महाद्वीपों की कुल संख्या कितनी है। विश्व में कुल महाद्वीपों की संख्या की बात करें स्टूडेंट तो कितनी हो जाएगी? तो ऑप्शन नंबर ए में कह रहा है 5, बी में कह रहा है 6, सी में कह रहा है 7 और डी में कह रहा है 8। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, यानी कि 7 हो जाएगा। कितना हो जाएगा? 7। अगले प्रश्न को और बात करते स्टूडेंट प्रश्न नंबर है आप सभी का 2। 2 नंबर प्रश्न आप सभी का कह रहा है कि संसार में सबसे बड़ा महाद्वीप कौन है? तो संसार के सबसे बड़े महाद्वीप की बात करें स्टूडेंट तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि एशिया जो महाद्वीप है वो सबसे बड़ा महाद्वीप है। ठीक है ना। अगले प्रश्न को और बात करते स्टूडेंट प्रश्न नंबर 3। प्रश्न नंबर 3 आप सभी से पूछा गया है कि निम्न में से किस महाद्वीप का क्षेत्रफल सबसे कम है, यानी कि क्षेत्रफल कम होने की बात करें सबसे छोटा महाद्वीप कौन सा है? तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑस्ट्रेलिया हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। ऑस्ट्रेलिया सबसे छोटा महाद्वीपों में से एक है और सबसे बड़े महाद्वीप की बात करें स्टूडेंट तो एशिया हो जाता है। ठीक है, कौन हो जाएगा? एशिया सबसे बड़ा और ऑस्ट्रेलिया सबसे छोटा हो जाएगा।
अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट प्रश्न नंबर 4 एंड प्रश्न नंबर 4 आप सभी से पूछा जा रहा है, ध्यान दीजिएगा कि किस महाद्वीप को श्वेत महाद्वीप के नाम से जाना जाता है? किस महाद्वीप को श्वेत महाद्वीप के नाम से भी जाना जाता है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, यानी कि अंटार्कटिका महाद्वीप को श्वेत महाद्वीप के नाम से भी जाना जाता है। अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट प्रश्न नंबर है 5 एंड 5 नंबर प्रश्न आप सभी से पूछा जा रहा है, कह रहा है कि किस महाद्वीप को प्रायद्वीपीय महाद्वीप के नाम से जाना जाता है? किस महाद्वीप को प्रायद्वीपीय महाद्वीप के नाम से जाना जाता है? 5 का जो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, यानी कि यूरोप महाद्वीप को प्रायद्वीपीय महाद्वीप के नाम से भी जाना जाता है। ऑप्शन नंबर बी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट प्रश्न नंबर 6 एंड 6 नंबर प्रश्न आप सभी से पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से किस महाद्वीप को महाद्वीपों का महाद्वीप कहा जाता है? निम्नलिखित में से किस महाद्वीप को महाद्वीपों का द्वीप कहा जाता है? क्वेश्चन नंबर 6 का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि एशिया महाद्वीप को महाद्वीपों का महाद्वीप के नाम से जाना जाता है, क्योंकि ये सबसे बड़ा महाद्वीप है, ठीक है ना। तो अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट प्रश्न नंबर 7 एंड 7 नंबर प्रश्न आप सभी से पूछा जा रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा एक द्वीपीय महाद्वीप के नाम से जाना जाता है? द्वीपीय महाद्वीप के नाम से कौन जाना जाता है? देखिए ऐसा ही प्रश्न आपसे कि कई बार एग्जाम में बार बार पूछे जा रहे हैं, ठीक है ना, तो ध्यान दीजिएगा। द्वीपीय महाद्वीप की बात करें तो 7 का जगह सी यानी कि ऑस्ट्रेलिया हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ऑस्ट्रेलिया। ऑप्शन नंबर सी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट प्रश्न नंबर है 8 एंड 8 नंबर प्रश्न आप सभी से पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से किस महाद्वीप को उसके काफी बड़े भागों में वर्षा की कम मात्रा की प्राप्ति के कारण प्यासी भूमि का महाद्वीप कहा जाता है? यानी प्यासी भूमि का महाद्वीप के नाम से किसे जाना जाता है? यानी कौन सा ऐसा महाद्वीप है जिसे प्यासी भूमि के नाम से भी जाना जाता है? क्वेश्चन नंबर 8 का राइट आंसर हो जाएगा डी, यानी कि ऑस्ट्रेलिया। ऑप्शन नंबर डी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। ऑस्ट्रेलिया को प्यासी भूमि का महाद्वीप के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है ना। अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट प्रश्न नंबर है 9 एंड 9 नंबर प्रश्न आपसे से पूछा जा रहा है कॉन्टिनेंट ऑफ कॉन्ट्रास्ट किसे कहते हैं? कॉन्टिनेंट ऑफ कॉन्ट्रास्ट किसे कहते हैं?
9 का हो जाएगा ए यानी कि एशिया महाद्वीप को कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर ए आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट, प्रश्न नंबर है 10 एंड 10 नंबर प्रश्न आप सभी से पूछा जा रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा महाद्वीप नई दुनिया के नाम से जाना जाता है? निम्नलिखित में से ऐसा कौन सा महाद्वीप है जिसे नई दुनिया के नाम से भी जाना जाता है? तो 10 का जो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर है यानी कि उत्तर अमेरिका। उत्तर अमेरिका को दुनिया के नए महाद्वीप के नाम से जाना जाता है, तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट, प्रश्न नंबर 11। 11 नंबर प्रश्न आप सभी से पूछा जा रहा है, निम्नलिखित में से किस महाद्वीप को मानव घर कहा जाता है? निम्नलिखित में से किस महाद्वीप को मानव का घर के नाम से भी जाना जाता है? तो 11 का जो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर ए यानी कि एशिया महाद्वीप को मानव घर के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि एशिया महाद्वीप सबसे बड़े महाद्वीपों में से एक हो जाता है, ठीक है ना। अगला प्रश्न आप सभी का 12 नंबर एंड 12 नंबर प्रश्न आप सभी से पूछा जा रहा है, निम्नलिखित में से किस महाद्वीप को विज्ञान के लिए समर्पित महाद्वीप कहा जाता है? निम्नलिखित में से किस महाद्वीप को विज्ञान के लिए समर्पित महाद्वीप के नाम से जाना जाता है? 12 का जो राइट आंसर हो जाएगा अंटार्कटिका महाद्वीप जो हो जाएगा विज्ञानों के लिए समर्पित महाद्वीप हो जाता है। तो 12 का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अगले प्रश्न को और बात करते प्रश्न नंबर 13 एंड 13 नंबर प्रश्न आप सभी से पूछा जा रहा है, निम्नलिखित में से किस महाद्वीप को अंध महाद्वीप के उपनाम से जाना जाता है? अंध महाद्वीप के उपनाम से जाना जाता है। 13 का हो जाएगा सी यानी कि अफ्रीका हो जाएगा। 13 का हो जाएगा सी यानी कि अफ्रीका, ऑप्शन नंबर सी। अगले प्रश्न को और बात करते हैं प्रश्न नंबर 14 एंड 14 नंबर प्रश्न आप सभी से पूछा जा रहा है, निम्नलिखित में से किस महाद्वीप को विज्ञान की अधिक संभावनाओं की विद्यमानता के कारण भविष्य का भंडार गृह कहा जाता है?
फोन कइले का? हाँ।
तो 14 का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि एशिया हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी।
ठीक। ठीक।
अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट, प्रश्न नंबर है 15 एंड 15 नंबर प्रश्न आप सभी से पूछा जा रहा है, निम्नलिखित में से किस महाद्वीप को पक्षियों का महाद्वीप के नाम से जाना जाता है? निम्नलिखित में से किस महाद्वीप को पक्षी के महाद्वीप के नाम से जाना जाता है? तो दक्षिणी अमेरिका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। दक्षिणी अमेरिका को पक्षियों के महाद्वीप के नाम से भी जाना जाता है।
ठीक है ना। अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट, प्रश्न नंबर 16, निम्नलिखित में से कौन से दो महाद्वीप एक दूसरे का दर्पण प्रतिबिंब यानी कि मिरर इमेज प्रस्तुत करता है? ऐसा कौन सा दो महाद्वीप है? ठीक है ना। तो 16 का हो जाएगा आप सभी का बी यानी कि दक्षिण अमेरिका तथा अफ्रीका। ऑप्शन नंबर बी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। अगले प्रश्न को और बात करते हैं प्रश्न नंबर 17, किस महाद्वीप की संरचना अंग्रेजी के एस अक्षर की तरह है? किस महाद्वीप की संरचना अंग्रेजी के एच अक्षर की तरह है? तो 17 का हो जाएगा आप सभी का डी यानी कि अटलांटिक जो महाद्वीप है उसका जो संरचना, उसका जो ढांचा दिखाई देता है वो अंग्रेजी के एस अक्षर की तरह दिखाई देता है। अगला प्रश्न उसी का 18 नंबर की निम्नलिखित में से किस महाद्वीप का विस्तार उत्तरी, दक्षिणी, पूर्वी तथा पश्चिमी सभी गोलार्धों में है? 18 का जो राइट आंसर हो जैसे यानी कि अफ्रीका महाद्वीप का ये सभी में इसका जो क्या है विस्तार है, गोलार्ध फैला हुआ है। अगला प्रश्न उसी का 19 नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा महाद्वीप पूर्णतः हिमाच्छादित है? हिमाच्छादित है। तो 19 का हो जाएगा आप सभी का डी यानी कि अंटार्कटिक महासागर हो जाएगा, महाद्वीप हो जाएगा, सॉरी, ऑप्शन नंबर डी। अगले प्रश्न को और बात करते हैं प्रश्न नंबर 20 एंड 20 नंबर प्रश्न आप सभी से पूछा जा रहा है कि ध्यान दीजिएगा, कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस महाद्वीप से होकर कर्क, विषुवत एवं मकर तीनों रेखाएं गुजरती है। 20 का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि अफ्रीका हो जाएगा, option number B, Africa is right answer हो जाएगा आप सभी का। क्वेश्चन नंबर 20 का ऑप्शन नंबर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट, प्रश्न नंबर है 21 एंड 21 नंबर प्रश्न पूछा जा रहा है कि किस महाद्वीप में ज्वालामुखी का सर्वथा अभाव पाया जाता है? तो किस ज्वालामुखी में बात करें स्टूडेंट तो 21 का जो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर सी यानी कि ऑस्ट्रेलिया। ऑप्शन नंबर सी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट, प्रश्न नंबर 22 नंबर आप सभी से पूछा जा रहा है कि विश्व की सबसे लंबी दरार घाटी किस महाद्वीप में स्थित है? कह रहे कि विश्व की सबसे लंबी दरार घाटी किस महाद्वीप में स्थित हो जाएगा? तो 22 का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि अफ्रीका। ऑप्शन नंबर बी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 22 का।
अगले प्रश्न को और बात करते हैं 23 नंबर के उत्तर अमेरिका महाद्वीप की सर्वोच्च पर्वत चोटी कौन सी है? 23 का जो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर सी यानी कि माउंट मैकिनले हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। अगले प्रश्न की ओर बात करते हैं स्टूडेंट प्रश्न नंबर 24 कह रहा है कि दक्षिण अमेरिका महाद्वीप की सर्वोच्च पर्वत शिखर कौन सा है? दक्षिण अमेरिका महाद्वीप की सर्वोच्च पर्वत शिखर कौन सा है? 24 का हो जाएगा बी यानी कि माउंट एकाकागुआ हो जाएगा, ठीक है ना। तो ऑप्शन नंबर बी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर आप सभी के क्वेश्चन नंबर कर रहा है यहाँ पर कि 24 का, ठीक है। अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट 25 नंबर प्रश्न क्या करा, ध्यान दीजिएगा। अफ्रीका महाद्वीप का सर्वोच्च पर्वत शिखर कौन सा है? तो अफ्रीका महाद्वीप की बात करें तो 25 का हो जाएगा सी यानी कि माउंट किलिमंजारो। अगला प्रश्न स्टूडेंट आप सभी का 26 नंबर प्रश्न आप सभी से पूछा जा रहा है, ध्यान दीजिएगा कि क्या आप सभी से पूछा जा रहा है। अंटार्कटिक महाद्वीप का सर्वोच्च पर्वत शिखर कौन सा है? तो अंटार्कटिक की बात करें तो 26 का जो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर डी यानी कि माउंट विसन मैसिफ हो जाएगा। 27 नंबर प्रश्न आप सभी से पूछा जा रहा है कि ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप का सर्वोच्च पर्वत शिखर कौन सा है? तो एशिया महाद्वीप में बात करें तो 27 का जो राइट आंसर हो जाएगा बी यानी कि माउंट एवरेस्ट हो जाएगा। क्या हो जाएगा student? Mount Everest, option number B. अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट प्रश्न नंबर है 28 नंबर आप सभी से पूछा जा रहा है कि यूरोप महाद्वीप का, यूरोप यहाँ पर 28 नंबर ध्यान दीजिएगा कि यूरोप महाद्वीप का सर्वोच्च पर्वत शिखर कौन सा है? तो यूरोप महाद्वीप की बात करें तो 26 तो 28 का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, माउंट एलब्रूस हो जाएगा। माउंट एलब्रूस हो जाएगा आप सभी का option number C is right answer हो जाएगा। अगले प्रश्न को और बात करते प्रश्न नंबर 29 नंबर आप सभी से पूछा जा रहा है कि ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप का सर्वोच्च पर्वत शिखर कौन सा है? तो ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप की सर्वोच्च पर्वत शिखर की बात करें तो माउंट कोसियुस्को हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। स्टूडेंट आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि अभी तक आपसे मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ स्टूडेंट चैनल सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि ऐसा हर एक मोस्ट इंपोर्टेंट क्लास अब तक सबसे जल्द पहुंचते रहे, ठीक है ना।
अगले प्रश्न को और बात करते हैं, प्रश्न नंबर 30 का रहा है कि अफ्रीका महाद्वीप की सबसे बड़ी झील कौन सी है? तो अफ्रीका महाद्वीप की सबसे बड़ी झील की बात करें स्टूडेंट तो 30 का जो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर हो जाएगा बी यानी कि विक्टोरिया। विक्टोरिया झील सबसे अफ्रीका महाद्वीप की सबसे बड़ी झील है। अगला प्रश्न है 31 नंबर के एशिया महाद्वीप की सबसे बड़ी झील। देखिए एशिया महाद्वीप की सबसे बड़ी झील की बात करें तो 31 का जो राइट आंसर हो जाएगा सी यानी कि कैस्पियन सागर हो जाएगा। क्या हो जाएगा स्टूडेंट? कैस्पियन सागर सबसे बड़ी झील है एशिया महाद्वीप की। 32 नंबर है कि ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप की सबसे बड़ी झील। तो ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप की सबसे बड़ी झील की बात करें स्टूडेंट तो आप सभी का 32 का हो जाएगा ए यानी कि आयर हो जाएगा। अगला प्रश्न है उसी का 33 नंबर की उत्तर अमेरिका महाद्वीप की सबसे बड़ी झील कौन सी है? तो उत्तर अमेरिका की बात करें स्टूडेंट तो 33 का हो जाएगा ए यानी कि सुपीरियर झील हो जाएगा। अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट 34 नंबर की यूरोप महाद्वीप की सबसे बड़ी झील कौन सी है? तो यूरोप महाद्वीप की सबसे बड़ी झील की बात करें स्टूडेंट तो आप सभी का 34 का जो राइट आंसर हो जाएगा 34 का आप सभी का ऑप्शन नंबर हो जाएगा बी यानी कि लेडोगा झील, ठीक है ना। ऑप्शन नंबर बी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट 35 नंबर का रहा है कि यूरोप महाद्वीप में प्रवासी होने के लिए सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो 35 का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि वेल्गा हो जाएगा। अगले प्रश्न पर बात करते हैं स्टूडेंट 36 नंबर प्रश्न आप सभी से पूछा जा रहा है कि अफ्रीका महाद्वीप में प्रवासी होने के लिए सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो 37 का जो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर बी यानी कि नील नदी हो जाएगा। तो अगले प्रश्न की ओर बात करते हैं स्टूडेंट प्रश्न नंबर 37 नंबर आप सभी से पूछा, तो 37 नंबर प्रश्न आप सभी से पूछा जा रहा है कि ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप में प्रवासी होने के लिए सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो 37 का जो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर यानी कि मरे डार्लिंग हो जाएगा, ठीक है ना। ऑप्शन नंबर ए आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। अगले प्रश्न को बात करते हैं स्टूडेंट 38 नंबर प्रश्न आप सभी से पूछा जा रहा है कि दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप में प्रवाहित होने वाली सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो 38 का जो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर सी यानी कि अमेजन। ऑप्शन नंबर सी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। अगले प्रश्न की ओर बात करते हैं स्टूडेंट प्रश्न नंबर 39 नंबर प्रश्न आप सभी से पूछा जा रहा है कि उत्तर अमेरिका महाद्वीप की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो उत्तर अमेरिका की महाद्वीप की सबसे लंबी नदी की बात करें स्टूडेंट तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा 39 का ऑप्शन नंबर हो जाएगा ए यानी कि मिसिसिपी मिसौरी।
कोयला किस बिहार के किस
अगला प्रश्न आपसी का 14 नंबर कि ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप से होकर कौन सी अक्षांश रेखा गुजरती है? 40 का जो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर बी यानी कि मकर रेखा गुजरती है।
बिहार से जुड़ी है? सीमा बिहार से जुड़ी है।
ऑप्शन नंबर बी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 40 का।
बिहार की
अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट, प्रश्न नंबर 41 नंबर पूछा जा रहा है कि सर्वाधिक देशों वाला महाद्वीप कौन सा है? तो सर्वाधिक महाद्वीपों वाला देशों की बात करें स्टूडेंट तो राइट आंसर हो जाए 41 का ऑप्शन नंबर डी यानी कि अफ्रीका।
परियोजना है।
ऑप्शन नंबर डी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट 42 नंबर आप सभी से पूछा जा रहा है कि कौन सा महाद्वीप पूर्ण रूप से दक्षिणी गोलार्ध में स्थित है?
ए मुझे भूलो भी था ना।
कौन सा महाद्वीप पूर्ण रूप से दक्षिणी गोलार्ध में स्थित है? तो 42 का जो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर
हमारे घड़ी लगा खराब
42 का जो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का option number B is right answer. तो 42 का जो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का option number B is right answer हो जाएगा। सॉरी स्टूडेंट, इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का 42 का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ठीक है ना। ऑप्शन नंबर सी आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट 43 नंबर प्रश्न आप सभी से पूछा जा रहा है कि कौन सा महाद्वीप मरुस्थल विहीन है? तो 43 का हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर बी यानी कि यूरोप महाद्वीप हो जाएगा। अगला प्रश्न आप सभी का 44 नंबर की किस महाद्वीप में सरीसृप नहीं पाए जाते हैं? तो 44 का जो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर बी यानी कि अंटार्कटिका हो जाएगा। अगले प्रश्न को और बात करते हैं 45 नंबर की अफ्रीका महाद्वीप का दक्षिणतम बिंदु कौन सा है? 45 का हो जाएगा बी यानी कि केप अगुलहास हो जाएगा, ठीक है ना। अगले प्रश्न को और बात करते हैं 46 नंबर की विश्व में मैदानों का सर्वाधिक विस्तार किस महाद्वीप में है? तो मैदानों का सर्वाधिक विस्तार की बात करें स्टूडेंट की कौन सा महाद्वीप में हो जाएगा? तो 46 का जो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर बी यानी कि यूरोप महाद्वीप में हो जाएगा। अगले प्रश्न को और बात करते हैं स्टूडेंट 47 नंबर आप सभी से पूछा जा रहा है कि किस महाद्वीप को पठारी महाद्वीप कहते हैं? किस महाद्वीप को पठारी महाद्वीप कहते हैं? तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा 47 का ऑप्शन नंबर डी यानी कि अफ्रीका हो जाएगा। अगले प्रश्न को और बात करते हैं 48 नंबर पूछा जा रहा है कि उष्णकटिबंधीय परिस्थितियों का सर्वाधिक विस्तार किस महाद्वीप में पाया जाता है? तो 48 का हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि अफ्रीका महाद्वीप हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी।
अगला प्रश्न आपसे का 49 नंबर की निम्नलिखित में से किस महाद्वीप में अनांतरिक जलमार्गों का सर्वाधिक विस्तार हुआ है? तो 49 का जो राइट आंसर हो जाएगा स्टूडेंट आप सभी का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, यानी कि यूरोप महाद्वीप हो जाएगा। अगला प्रश्न है 50 नंबर प्रश्न आपसे से पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक मलेशिया देश की प्रशासनिक राजधानी तथा संघीय प्रशासनिक केंद्र है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर आप सभी कमेंट बॉक्स में दीजिएगा, देखते हैं कितने स्टूडेंट इस क्वेश्चन का राइट आंसर दे पाते हैं। तो आज क्लास यहीं तक एंड करते हैं। I hope आप सभी को क्लास अच्छा लगा तो प्लीज चैनल सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि ऐसा मोस्ट इंपोर्टेंट क्लास आप तक सबसे जल्द पहुंचे। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thanks for watching my class.